दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel SUNIL DIGITAL WORLD में। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे कि किस प्रकार से आप घर बैठे ऑनलाइन के माध्यम से अपना जाति प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। दोस्तों अब जो है जाति प्रमाण पत्र बनवाने के लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और ऑनलाइन ही डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आज के हम इस वीडियो में जाति प्रमाण पत्र बनाने का कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए बिना देरी किए आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जाति प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना होगा सर्विस प्लस। सर्विस प्लस लिखकर आप जैसे ही सर्च कीजिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो सबसे पहले नंबर पर लिंक मिल रहा है आरटीपीएस का, इस वाले लिंक पर क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप आरटीपीएस को ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाइएगा। इस वेबसाइट का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहां पर आप दो तरीका से जाति प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जाति प्रमाण पत्र online apply करने के लिए सबसे पहला तरीका है, यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं वाले सेक्शन में यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा सामान्य प्रशासन विभाग का। इस वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन करने के लिए एक लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ से भी आप जाति प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। या दूसरा तरीका ये भी है कि यहाँ पर जो लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके और यहाँ से आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पर लॉगिन के लिए आगे बढ़े वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने लॉगिन वाला पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और नीचे पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेना होगा। और आप इस वेबसाइट का यूजर आईडी और पासवर्ड कैसे बना सकते हैं उस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ पर मोबाइल का जो ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना होगा। अगर आप पासवर्ड भी भूल चुके हैं तो यहाँ पर जो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपना पासवर्ड फॉरगेट कर लेना होगा। अगर आप पासवर्ड फॉरगेट नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अपना सिर्फ मोबाइल नंबर डालिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो दोनों बॉक्स दिख रहा है इस दोनों बॉक्स में आपको चेकआउट करना होगा। इस दोनों बॉक्स में आप चेकआउट कीजिएगा तो यहाँ पर पासवर्ड डालने का ऑप्शन हट जाएगा। तो यहाँ पर आप सिर्फ मोबाइल नंबर डाल करके लॉगिन कर सकते हैं। और अब यहाँ पर आपको साइन इन का ऑप्शन मिल रहा है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा।
इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप जिस मोबाइल नंबर से यूजर आईडी और पासवर्ड बनाए होंगे उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ जो साइन इन का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस वेबसाइट पर लॉगिन हो जाइएगा। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं हम सर्विस प्लस के वेबसाइट पर लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए यहाँ पर जो एक ऑप्शन मिल रहा है अप्लाई फॉर सर्विस का, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस का, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए यहाँ जो सर्च का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको कास्ट लिखना होगा। जैसे ही यहाँ पर आप कास्ट लिखिएगा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा issue of caste certificate at RO level का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा। तो आपको जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए इस फॉर्म को फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अभिवादन का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना अभिवादन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नेम ऑफ अप्लीकेंट का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर आप जिनके भी नाम से जाति प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं उनका नाम यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रहे कि यहाँ पर आपको इंग्लिश में नाम टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप मोबाइल से कीजिएगा तो यहाँ पर आपको हिंदी में नाम टाइप करना होगा। अगर आप लैपटॉप से कर रहे हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपको नेम ऑफ फादर का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको उनके फादर का नाम डालना होगा। तो यहाँ पर भी आपको इंग्लिश में टाइप करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लैपटॉप से कीजिएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी में देखने को मिल जाएगा। अगर आप मोबाइल से कीजिएगा तो यहाँ पर आपको हिंदी में भी टाइप करना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको नेम ऑफ मदर का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको उनके माता का इंग्लिश में नाम टाइप करना होगा। और नीचे यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको माता का नाम डालने का ऑप्शन मिला है, तो यहाँ पर आपको हिंदी में टाइप करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नेम ऑफ हस्बैंड का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन को आपको छोड़ देना है। अगर यहाँ पर आप किसी शादीशुदा महिला का जाति प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फिलअप करना होगा, वरना आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना होगा। और यहाँ पर जब आप नीचे आइएगा तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप बिहार राज्य को सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप जिस भी जिला से बिलोंग करते हैं उस जिला का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। जिला का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अनुमंडल का नाम सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना अनुमंडल का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रखंड का नाम सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप जिस भी ब्लॉक से आते हैं उस ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा।
नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्थानीय निकाय का प्रकार। तो यहाँ पर अगर आप ग्राम पंचायत से आते हैं तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। अगर आपका नगर निगम है तो इस वाले को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपका नगर परिषद है तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा, या अगर आपका नगर पंचायत है तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे ग्राम पंचायत वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको वार्ड नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना वार्ड नंबर डाल लीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ग्राम पंचायत का, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपका जो भी पंचायत पड़ता है उस पंचायत का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। पंचायत का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको विलेज का नाम डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप अपना विलेज का नाम डाल लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस का नाम डालना होगा। और उसके बाद यहाँ पर जब आप नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको पुलिस स्टेशन का नाम डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपका जो भी पुलिस स्टेशन पड़ता है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। पुलिस स्टेशन का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको पिन कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप अपना पिन कोड डाल लीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पर अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस वाले बॉक्स पर क्लिक कीजिएगा, तो ये आपका प्रेजेंट एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आप अपना प्रेजेंट एड्रेस फिलअप कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा आधार नंबर का, तो यहाँ पर अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो ही यहाँ पर आधार नंबर डालिएगा, वरना आप इसे खाली छोड़ दीजिएगा। क्योंकि अगर यहाँ पर आप आधार नंबर डालते हैं तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और उस ओटीपी को डाल करके आपको आधार नंबर को वेरीफाई करना होगा। तो अगर आपके आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं रहेगा तो यहाँ पर आप आधार नंबर को वेरीफाई नहीं कर पाइएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो ही यहाँ पर आधार नंबर डालिएगा, और अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर नहीं रजिस्टर्ड है तो उस केस में आप आधार कार्ड को अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम आधार कार्ड अपलोड करके दिखाएंगे कि किस प्रकार से आपको आधार कार्ड अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फोटो अपलोड करने के लिए, तो यहाँ पर आपको चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपके फाइल में जहाँ भी आपका फोटो होगा वहाँ से आप अपना फोटो अपलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि फोटो पर सिग्नेचर भी करना है, तो अगर आप जाति प्रमाण पत्र बना रहे हैं तो इस केस में आपको सिग्नेचर नहीं करना होगा। अगर आप आवासीय प्रमाण पत्र बनाते हैं तो वहीं पर आपको सिर्फ फोटो पर सिग्नेचर करने का जरूरत है। तो यहाँ पर आप क्लियर हो गए होंगे कि आपको फोटो पर सिग्नेचर नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पेशा का, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप जो भी काम करते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप कोई काम करते हैं तो वहाँ पर सारे काम का ऑप्शन मिल जाता है, आप अपने काम के रिगार्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपका जो भी कास्ट कैटेगरी होगा वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं सारे कास्ट कैटेगरी का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपका जो कास्ट कैटेगरी होगा उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जाति का। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सारे जाति का लिस्ट मिल जाएगा। तो आपका जो भी जाति होगा उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। जाति सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा उप जाति का। तो अगर आपके कास्ट में उप जाति आता है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपके कास्ट का उप जाति शो कर देगा। तो यहाँ से आप अपने रिगार्डिंग सिलेक्ट कर लीजिएगा। हम लोगों के कास्ट में उप जाति नहीं आता है तो यहाँ पे कुछ भी ऑप्शन शो नहीं कर रहा है तो इसको हम छोड़ देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिख रहा है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिलअप करना होगा। कैप्चा कोड इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड का। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस शो होगा। तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सारे डिटेल्स को अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है। अगर आपका कुछ भी डिटेल्स गलत होता है तो यहाँ पर आपको एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसे सुधार कर सकते हैं। अगर आपका सारा डिटेल्स सही है तो यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप अपना आधार नंबर डाल करके आधार नंबर को वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। यहाँ पर सिर्फ वैसे लोगों को डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जो आधार नंबर नहीं डालते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पर जो सिलेक्ट का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आप जिस भी डॉक्यूमेंट को अपलोड करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ से आधार कार्ड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको चूज फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको फाइल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा और यहाँ पर आपके फाइल में जहाँ भी आपका डॉक्यूमेंट होगा वहाँ से आप अपलोड कर लीजिएगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने फिर से एक न्यू पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हमारे सामने प्रीव्यू पेज ओपन हो गया है। तो यहाँ पर भी आपको सारे डिटेल्स को अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है। अगर आपका सारा डिटेल्स सही है तो ही आप इसको सबमिट कीजिएगा। अगर आपका कुछ भी गलत है तो यहाँ पर आपको कैंसिल का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप कैंसिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा सारा डिटेल सही है तो चलिए हम इसको सबमिट कर लेते हैं। सबमिट करने के लिए यहाँ पर जो सबमिट का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपके सामने इस प्रकार से आपका रिसीविंग शो हो जाएगा। तो इसको आप प्रिंट करके रख सकते हैं। प्रिंट करने के लिए यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और अगर आप इसे पीडीएफ में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सपोर्ट टू पीडीएफ का। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन में ये पीडीएफ फाइल में सेव हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी के साथ जाति प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और ये जो आपका जाति प्रमाण पत्र है दस कार्य दिवस में बन करके तैयार हो जाएगा। और ये आपका जाति प्रमाण पत्र किस डेट को बन जाएगा वो डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हम तेरह अगस्त 2023 को इसके लिए ऑनलाइन आवेदन किए हैं और यहाँ पर जो है 26 अगस्त 2023 को हमारा प्रमाण पत्र बन करके तैयार होगा। तो 26 तारीख को हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और आपका जाति प्रमाण पत्र जब बन जाएगा उसके बाद आपको कैसे इसे डाउनलोड करना है उस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों जाति प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन करने का कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताए हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार का अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।